नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। कुछ हेल्दी खाना हो और लो कैलोरी वाला हो तो आप बनाएँ Protein Salad या फिर उसका चाट। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए आप एक कढ़ाई लें, उसमें दो चम्मच सरसों तेल डालें, एक चम्मच जीरा, एक बारीक कटा प्याज, स्वादानुसार हरी मिर्च, इसे थोड़ा भून लें। अब इस स्टेज में एक टेबलस्पून क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दें, उसे थोड़ा भूनें। अब इस स्टेज में अंकुरित डाल दें, जिसके लिए मैंने चना, मूंग और मोठ को अंकुरित करके लिया है। दो तीन मिनट के लिए इन्हें भूनें। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया, वन फोर टी स्पून गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। सबको अच्छी तरह से मिला करके इसे एक मिनट के लिए भूनें। इन्हें ज़्यादा नहीं भूनना है। ब्लांच किया हुआ एक कटोरी Sweetcorn एंड मटर डाल दें। एक उबला हुआ आलू को कट करके डालें और एक टमाटर कट करके डालें। इसे अच्छी तरह से मिला लें। गैस ऑफ कर दें और इसके हीट से ये सब अच्छी तरह से पक जाते हैं। थोड़ा क्रंची ही रहने दें। इसे ढक दें और इसे एक दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। आपके पास स्प्रिंग अनियन हो तो इसको डाल दें। थोड़े से धनिया पत्ता, आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, सबको अच्छी तरह से मिला लें। इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं या फिर इसकी चाट बना सकते हैं। इसके ऊपर मिक्स दही, पुदीने और इमली की चटनी, धनिया पत्ते की चटनी, इमली चटनी, कटे प्याज और खीरा, मनपसंद की कोई नमकीन, चाट मसाला स्प्रिंकल कर दें, धनिया पत्ता। इसे सर्व करें। यदि आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप आलू नहीं भी डाल सकते हैं। इसे आप ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी स्प्राउट्स बनके तैयार हो गया है। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.